प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करता हूँ कि आप तंदुरुस्त होंगे और आज का अध्याय पढ़ने के लिए उत्साहित होंगे। आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः विज्ञान का अध्याय नंबर पंद्रह, हमारे चारों ओर वायु। अध्याय प्रारंभ करने से पहले मैं आपसे प्रश्न पूछूँगा, आप उनके उत्तर देने की कोशिश कीजिए। बच्चों, आप पहले भी पढ़ चुके हैं, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि वायु की आवश्यकता क्यों होती है? तो बच्चों, सही उत्तर है, सभी जीवों को सांस लेने के लिए वायु की आवश्यकता होती है। बच्चों, आप सभी ने वायु को किसी न किसी तरह से महसूस तो किया होगा। क्या कभी आपने वायु को देखा है? तो आप कहेंगे, हमने वायु को नहीं देखा है। तो वायु की उपस्थिति के बारे में हम कैसे जान सकते हैं? आज के अध्याय में हम इस विषय पर विचार करेंगे। आज हम सीखेंगे वायु वायु किससे बनी है, पानी तथा मिट्टी में रहने वाले जीवों के लिए वायु, वायुमंडल में ऑक्सीजन का पुनर्स्थापन, जीवों के लिए वायु का महत्व। सबसे पहले हमारे चारों ओर वायु। बच्चों, जैसे कि हम देख रहे हैं कि एक बच्चा अपने हाथ में फिरकी पकड़कर भाग रहा है। फिरकी तेज तेज घूम रही है। यह फिरकी क्यों घूमती है? अब आप एक और चीज देख पा रहे हैं, यहाँ एक और बच्चा पतंग उड़ा रहा है। पतंग बहुत ऊंची उड़ रही है, लेकिन यह पतंग उड़ कैसे रही है? फिरकी के घूमने और पतंग के उड़ने का कारण वायु है। जैसे जैसे वायु बहती है, वह अपने रास्ते में आने वाली हल्की वस्तुओं को या चीज़ों को गति प्रदान करती है। यदि वायु की गति बहुत तेज हो तो यह पेड़ों को भी उखाड़ देती है तथा छतों के ऊपरी हिस्सों को भी उड़ा कर ले जाती है। बच्चों, आप जान लेते हैं वायु के भौतिक गुणों के बारे में। वायु के भौतिक गुणों के बारे में हम अब चर्चा करेंगे। इसके लिए हम एक क्रिया करते हैं। बच्चों, एक खाली बोतल लें, आप इसे उल्टा करें, पानी से भरे मर्तबान में इसे उल्टा उड़ेलें। आप क्या देख पाते हैं? क्या बोतल में कुछ हो रहा है? अब आप बोतल को थोड़ा सा तिरछा कर दें। आप क्या देख पाते हैं? क्या बोतल में से कुछ बुलबुले बाहर आते दिख रहे हैं या बुदबुदाहट सुनाई दे रही है? क्या अब आप अनुमान लगा सकते हैं कि बोतल के अंदर क्या था? हाँ, आप सही हैं, यह वायु है जो कि बोतल में उपस्थित थी। बोतल पूरी तरह से किसी भी प्रकार खाली नहीं थी। वास्तव में इसे उलटने पर भी यह पूरी तरह से वायु से भरी हुई थी। इसलिए आप देखते हैं कि जब बोतल उल्टी स्थिति में होती है, पानी बोतल में प्रवेश नहीं करता, क्योंकि वायु के निकलने के लिए कोई जगह नहीं होती। जब बोतल को तिरछा करते हैं तो वायु बुलबुलों के रूप में बाहर आती है और वायु के निकलने से खाली हुए भाग में पानी भर जाता है।
यह क्रियाकलाप दर्शाता है कि वायु स्थान घेरती है। यह बोतल के पूरे स्थान में भर जाती है। यह हमारे चारों ओर भी उपस्थित है। और एक और बात, वायु का कोई रंग नहीं होता। हम इसके आर पार देख सकते हैं, यह पारदर्शी होती है। हमारी पृथ्वी वायु की एक पतली परत के साथ घिरी हुई है। इस परत का विस्तार पृथ्वी की सतह से कई किलोमीटर ऊपर तक है तथा इसे वायुमंडल कहते हैं। जैसे जैसे हम वायुमंडल में पृथ्वी के तल से ऊपर की ओर जाते हैं, वायु विरल होती जाती है। क्या आप विचार कर सकते हैं कि पर्वतारोही ऊंचे पर्वतों पर चढ़ते समय ऑक्सीजन का सिलेंडर साथ क्यों ले जाते हैं? बच्चों, अब हम जानकारी प्राप्त करेंगे वायु की संरचना के बारे में। बच्चों, वायु में ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन और कुछ नोबल या उत्कृष्ट गैसें होती हैं। आपको क्या मालूम है कि जीवन के लिए वायु का क्या महत्व है? बच्चों, वायु हमारे बहुत काम आती है। क्या आपने पवन चक्की देखी है? वायु पवन चक्की को घुमाती है। पवन चक्की का उपयोग ट्यूबवेल से पानी निकालने तथा आटा चक्की को चलाने और विद्युत उत्पन्न करने में भी होता है। आपने नावों को देखा ही होगा। पानी में नावों को खेने के लिए भी वायु का इस्तेमाल किया जाता है। क्या आपने ग्लाइडर और पैराशूट को उड़ते हुए देखा है और पैराशूट से उतरते हुए किसी व्यक्ति को देखा है? तो वह भी वायु का प्रयोग करते हैं। हवाई जहाज भी उड़ते समय वायु का ही इस्तेमाल करता है। पक्षियों का उड़ना भी वायु के कारण ही संभव है। आप पढ़ चुके हैं कि बीजों का फैलाव किस तरह से होता है। बीजों के फैलाव के लिए भी वायु आवश्यक है। इसी प्रकार से हमारे पृथ्वी पर जल चक्र के चलने के कारण भी वायु ही है। आइए अब वायु के अवयवों के बारे में विचार करते हैं। वायु अनेक गैसों का मिश्रण है। यह मिश्रण किस प्रकार का है? आइए एक एक करके इस मिश्रण के मुख्य अवयवों के बारे में विचार करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे जलवाष्प के बारे में। वायु में जलवाष्प होता है। इसे दर्शाने के लिए हम एक प्रयोग करते हैं। एक गिलास लीजिए, वह धातु का गिलास हो तो बहुत अच्छा है। उसके अंदर बर्फ के टुकड़े डालिए। अब आप कुछ देर बाद देखेंगे कि ग्लास के बाहरी परत पर कुछ नन्ही नन्ही बूंदें आप देख पा रहे हैं। यह बूंदें कहाँ से आई? वास्तव में यह बूंदें जलवाष्प थीं जो कि संघनित होकर द्रव रूप में आ गईं। जलवाष्प वायु में उपस्थित होते हैं और ठंडे होने पर वे नन्ही नन्ही बूंदें जल की नन्ही नन्ही बूंदों में बदल जाते हैं। आइए इसके बाद हम बात करते हैं ऑक्सीजन के बारे में।
एक समान लंबाई की दो मोमबत्तियाँ मेज पर रखिए और इन्हें जला दीजिए। अब आप एक गिलास लीजिए जो कि कांच का होगा। कांच के गिलास को उल्टा कर कर एक मोमबत्ती के ऊपर रख दीजिए। दोनों मोमबत्तियों को ध्यान से देखें। क्या दोनों मोमबत्तियाँ लगातार जल रही हैं या बुझ जाती हैं? आप देखते हो कि जो मोमबत्ती गिलास से ढकी थी, वह कुछ देर में बुझ जाती है और जबकि दूसरी मोमबत्ती अभी भी जल रही है। इसका क्या कारण हो सकता है? ऐसा लगता है कि गिलास से ढकी मोमबत्ती इसलिए बुझ जाती है क्योंकि वायु का कोई घटक जो मोमबत्ती को जलने में मदद करता है, वह सीमित है और मोमबत्ती के जलने से कुछ देर बाद खत्म हो जाता है, जबकि दूसरी मोमबत्ती लगातार जल रही है। तो बच्चों, वायु में यह जो घटक है जो कि जलने में सहायता करता है, ऑक्सीजन है। आइए वायु के अन्य अवयव नाइट्रोजन के बारे में बात करते हैं। मोमबत्ती के बुझने के बाद भी आपने क्या देखा? वायु का एक बड़ा भाग अब भी ग्लास में शेष रह जाता है। यह सूचित करता है कि वायु के कुछ अवयव जलने में सहायक नहीं होते। वायु का एक बड़ा भाग जो कि जलने में सहायक नहीं था, वह है नाइट्रोजन। बच्चों, अब हम बात करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड भी उपस्थित होती है। किसी बंद कमरे में यदि कोई पदार्थ जल रहा हो तो शायद आपने घुटन महसूस की होगी। यह घुटन कमरे में कार्बन डाइऑक्साइड की अधिक मात्रा एकत्र होने के कारण हुई, जो कि लगातार किसी वस्तु के जलने के कारण बनती है। हमारे चारों ओर की वायु का एक छोटा सा अवयव कार्बन डाइऑक्साइड होता है। यह सलाह दी जाती है कि फसलों के अवशेष और सूखी पत्तियों को नहीं जलाना चाहिए, क्योंकि इससे वायु प्रदूषित होती है और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ती है। कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन और जल वाष्प तथा नाइट्रोजन के साथ साथ वायु में धूल और धुएँ के कण भी होते हैं। आप जानते हैं कि ईंधन और पदार्थों के जलने पर धुआँ उत्पन्न होता है। धुएँ में कुछ गैसें एवं सूक्ष्म धूल के कण होते हैं जो प्राय हानिकारक होते हैं। आपने यह भी देखा होगा कि कारखानों की जो चिमनियां हैं वो लंबी होती हैं और ऊंचाई तक जाती हैं। ये चिमनियां हानिकारक धुएँ तथा गैसों को हमारी नाक से दूर ले जाती हैं। वायु में धूल के कण सदैव उपस्थित रहते हैं। आइए एक क्रियाकलाप करते हैं और देखते हैं। अपने घर पर किसी धूप वाले कमरे में जाइए जहां पर धूप आती हो। सारे दरवाजे और खिड़कियां बंद कर दीजिए तथा पर्दे आदि डालकर कमरे को पूरा अंधेरा कर लीजिए। जिस दिशा से सूर्य का प्रकाश आ रहा हो उस ओर के दरवाजे या खिड़की को बिल्कुल थोड़ा सा खोलें, जिससे सूर्य का प्रकाश एक पतली सी झिर्री के द्वारा कमरे के अंदर आ सके।
अंदर आती हुई सूर्य की किरणों को सावधानी पूर्वक देखें। आप देख पाएँगे कि सूर्य की किरणों में कुछ छोटे छोटे चमकीले कण तेज़ी से घूम रहे हैं। ये कण क्या हैं? ये कण धूल के कण हैं जो कि वायु में उपस्थित होते हैं। वायु में धूल के कण समय और स्थान के साथ बदलते रहते हैं। आपने कुछ इसी प्रकार का प्रक्रम सर्दियों के समय पेड़ों की पत्तियों से छन कर आती हुई धूप यानी सूर्य के प्रकाश के किरण पुंज को देखा होगा, जिसमें धूल कण नृत्य करते प्रतीत होते हैं। जब हम नाक से सांस लेते हैं तो हम वायु अंदर लेते हैं। धूल के कणों को श्वसन तंत्र में जाने से रोकने के लिए हमारी नाक में छोटे छोटे से बाल होते हैं तथा श्लेष्मा उपस्थित होता है, जो कि इन धूल के कणों को हमारे फेफड़ों तक पहुँचने से रोकते हैं। इससे हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि वायु में कुछ गैसें, जलवाष्प तथा धूल के कण विद्यमान होते हैं। वायु में मुख्यतः नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, थोड़ी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड तथा इससे भी कम मात्रा में अन्य गैसों का मिश्रण होता है। तथापि वायु की संरचना में स्थानीय भिन्नता हो सकती है, लेकिन यदि देखा जाए तो वायु में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की मात्रा सबसे अधिक होती है। वास्तव में ये दोनों गैसें मिलकर वायु का निन्यानवे प्रतिशत भाग बनाती हैं। शेष एक प्रतिशत के भाग में से कार्बन डाइऑक्साइड, कुछ अन्य गैसें तथा जलवाष्प होते हैं। पानी तथा मिट्टी में रहने वाले जीवों के लिए वायु। आइए एक क्रियाकलाप करते हैं और देखते हैं कि पानी में या मिट्टी में वायु उपस्थित है या नहीं। सबसे पहले हम पानी के लिए क्रियाकलाप करेंगे। एक बीकर लें, उसमें कुछ पानी लेकर इसे ट्राइपॉड स्टैंड पर रखकर गर्म करें। पानी के उबलने से पहले सावधानी से बर्तन के यानी कि आपके बीकर की निचली सतह को देखें। हम छोटे-छोटे बुलबुले सतह के साथ चिपके हुए देख पा रहे हैं। ये बुलबुले पानी में घुली हुई वायु के कारण बनते हैं। जब हम पानी को गर्म करते हैं तो घुली हुई वायु बुलबुलों के रूप में बाहर आ जाती है। यदि हम पानी को और गर्म करते हैं तो पानी वाष्प में परिवर्तित हो जाता है और अंत में उबलने भी लगता है। हम जानते हैं कि जो जीव पानी में रहते हैं वे श्वसन के लिए पानी में घुली हुई ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। इसके बाद बात करते हैं उन जीवों की जो गहरी मिट्टी के अंदर रहते हैं। उन्हें भी सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। फिर ये सभी जीव श्वसन क्रिया के लिए आवश्यक वायु कहाँ से प्राप्त करते हैं?
चलो इसके लिए हम एक और क्रिया करें। एक बीकर में सूखी मिट्टी का एक ढेला लें। इसमें पानी डालें और ध्यान से देखें क्या होता है। हम देखते हैं कि जैसे जैसे पानी मिट्टी में से रिसता है तो मिट्टी में से बुलबुले निकलते हैं। यह बुलबुले बताते हैं कि मिट्टी में भी वायु होती है। मिट्टी के जीव गहरी मिट्टी में बहुत सी मांद या छिद्र बना लेते हैं। इन छिद्रों के द्वारा वायु को अंदर और बाहर जाने के लिए जगह उपलब्ध हो जाती है। लेकिन जब भारी वर्षा होती है तो इन छिद्रों तथा मांदों में वायु के स्थान पर पानी भर जाता है और इस स्थिति में ज़मीन के अंदर रहने वाले जीवों को सांस लेने के लिए ज़मीन पर आना पड़ता है। इसलिए बच्चों, वर्षा ऋतु के आने के बाद ज़मीन में भीतर रहने वाले जीव बाहर आ जाते हैं, जैसे कि आपने केंचुए, सर्पों आदि को देखा ही होगा, जो कि वर्षा के मौसम में अधिक बाहर निकलते हैं। अब हम बात करते हैं वायुमंडल में ऑक्सीजन का पुनर्स्थापन कैसे होता है। हम जानते हैं कि सभी जीवों को श्वसन करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। यहाँ तक कि जब हम किसी पदार्थ को जलाते हैं तो उसके लिए भी ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। हम तो ऑक्सीजन का इस्तेमाल कर लेते हैं, तो यह ऑक्सीजन किस प्रकार से पुनःचक्रित होती है? प्रकाश संश्लेषण क्रिया ऑक्सीजन का पुनर्स्थापन करती है। इस प्रक्रिया में पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं। पौधे श्वसन में भी ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं, परंतु उपयोग की गई ऑक्सीजन की तुलना में पौधे अधिक ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं। बच्चों, इस तरह से पौधे हमें ऑक्सीजन देते हैं। और वास्तविकता यह है कि जंतु पौधों द्वारा उत्पन्न की हुई ऑक्सीजन के कारण ही जीवित हैं। जंतुओं द्वारा उत्पन्न की गई कार्बन डाइऑक्साइड पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण में उपयोग में लाई जाती है और प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा ही पौधों द्वारा ऑक्सीजन निर्मुक्त होती है, जो कि सभी जीवों के जीवित रहने के लिए और श्वसन क्रिया के लिए अति आवश्यक है। आइए जो अभी तक हम पढ़ चुके हैं उसकी दोहराई कर लेते हैं। वायु प्रत्येक स्थान पर मिलती है। हम वायु को देख नहीं सकते, परंतु इसे अनुभव कर सकते हैं। गतिशील वायु को पवन कहा जाता है। वायु में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प तथा धूलकण उपस्थित होते हैं। ऑक्सीजन ज्वलन में सहायक होती है। मृदा में रहने वाले जीव जंतु मृदा के अंदर छिद्रों में भरी हुई वायु का उपयोग करते हैं। पानी में रहने वाले जीव जल में घुली हुई वायु का प्रयोग करते हैं। वायु पृथ्वी पर रहने वाले सभी जीवों के लिए आवश्यक है और जीवन के अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण है।
अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगा। आशा करता हूँ कि आप उन्हीं सभी प्रश्नों के उत्तर दे पाएँगे। सबसे पहले कुछ रिक्त स्थान। पहला, गतिशील वायु को क्या कहते हैं? तो सही उत्तर है, गतिशील वायु को पवन कहा जाता है। वायुमंडल में कौन कौन सी गैसें मुख्य रूप में उपस्थित हैं? तो उत्तर है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन सबसे अधिक हैं, इसलिए मुख्य रूप से ये उपस्थित हैं। यह गैस ज्वलन के लिए आवश्यक है। तो बच्चों बताइए कौन सी गैस है? Oxygen gas. अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगा, आप उनके उत्तर मुझे देंगे। वायु का उपयोग कहाँ होता है, क्या आप बता सकते हैं? कोई दो उपयोग बताइए। तो सही जवाब है, वायु का उपयोग पवन चक्की को घुमाने, नावों को खेने, ग्लाइडर, पैराशूट या हवाई जहाज के उड़ने और बीजों के फैलाव आदि में होता है। अगला प्रश्न, वायुमंडल में गैसों के आदान प्रदान में पौधे और जंतु एक दूसरे पर किस प्रकार से निर्भर हैं? तो इसका उत्तर यह है कि पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं और ऑक्सीजन का प्रयोग कर जीव कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करते हैं, जिसे कि पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण में भोजन बनाने और ऑक्सीजन को निर्मुक्त करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। तो इस प्रकार से ये एक दूसरे पर निर्भर करते हैं या एक दूसरे के सहायक हैं। इसी के साथ हमारा अध्याय यहाँ समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपने अध्याय को अच्छे से समझा होगा। अब आप अपनी पाठ्य पुस्तक में से इस अध्याय को पढ़िए और वायु के बारे में अन्य स्थानों से भी जानकारी प्राप्त कीजिए और अभ्यास में दिए गए प्रश्नों को हल करने की कोशिश कीजिए। बच्चों, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।